नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Gold MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने एक Gold MCX का चार्ट है जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और अभी जो करंट लाइव मार्केट चल रहा है, इसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में कौन से प्राइस लेवल हमारे लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम कर सकते हैं और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Gold MCX का चार्ट। दोस्तों, कल जिस तरीके का सेशन रहा गोल्ड में, उसमें आ, हमने एक ही चीज़ देखी कि मार्केट में जब आ, आपने देखा होगा मैंने वीडियो बनाया था, मैंने कहा था कि 47,000 पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस हमें नज़र आ रहा है, तो एक करेक्शन फेज़ हमें नज़र आता रहा जिसमें इवनिंग के टाइम इसमें एक अच्छी सेलिंग हमें देखने को मिली, जिसमें मार्केट ने डाउन साइड में 46,300 को भी ब्रेक करके 46,268 का एक लो लगाया और वहाँ से मार्केट में एक थोड़ी रिकवरी आई, 700 के आसपास तक के लेवल गए और वहाँ से फिर मार्केट में थोड़ी सी करेक्शन दिखा के मार्केट ने अपनी क्लोजिंग यहाँ पर कर दी। आज हमने देखा गैप डाउन ओपनिंग, ओपनिंग के बाद से ही मार्केट को एक जैसे सपोर्ट मिला हुआ और अभी जो करंट इसका प्राइस है वो है 46,590 पे। आ, लगातार मार्केट के ओपनिंग से ही मार्केट में एक रिकवरी बनी हुई है, प्राइसेस जो है वो ऊपर आने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये जो अभी आपको ट्रेंड देखने को मिला ये पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर है। मार्केट में करेक्शन, करेक्शन के बाद थोड़ी रिकवरी और अभी 46,600 के आसपास मार्केट ट्रेड करता हुआ हमें नजर आ रहा है। दोस्तों, कल जिस तरीके का सेशन था उसमें एक ही चीज़, अगेन वही चीज़ एक इंपॉर्टेंट रही थी कि यूएसडी आईएनआर में एक करेक्शन रही और गोल्ड यूएसडी में भी एक करेक्शन फिर बनी रही, तो उस वजह से गोल्ड में हमें एक अच्छी करेक्शन में देखने को मिली। यहाँ पर हमने देखा 46,800 को अगर हम एक अपर बैंड मान लें, 46,300 को लोअर बैंड मान लें, तो ये पाँच सौ रुपये की एक गिरावट हमें देखने को मिली। और ये हमें गिरावट तब देखने को मिली जब सिल्वर में हमें एक स्टेबिलिटी नज़र आ रही थी, वहाँ पर कोई करेक्शन नहीं, कोई डाउन साइड नहीं, एक छोटा सा एक उसने करेक्शन दिखाने की कोशिश करी थी इवनिंग में, पर मार्केट सारा का सारा वहाँ से रिकवर कर गया। अब मतलब अप ट्रेंड भी नहीं था, डाउन ट्रेंड भी नहीं था, मार्केट एक साइडवेज ट्रेंड लेकर वहीं पर ट्रेड करता रहा। तो अभी करंट जो प्राइस है गोल्ड का 46,600 पे है। थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक बार 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं हम कि किस तरीके का सिनेरियो हमें नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो गोल्ड के प्राइसेस में एक करेक्शन, फिर एक अप ट्रेंड बन, बनता हुआ हमें नजर आया, रिकवरी थी ये। मार्केट के प्राइस काफ़ी ऊपर तक 47,000 को ब्रेक नहीं किया इसने, वहाँ से फिर करेक्शन स्टार्ट हुई, धीरे धीरे मार्केट में नीचे के प्राइसेस, फिर अभी ये थोड़ी सी रिकवरी होती हुई नज़र आ रही है।
एक चीज़ है कि गोल्ड ने कल एक अच्छे सेलिंग के साइन दिए थे इंट्राडे में और थोड़ा ये मान सकते हैं कि शायद आज भी वो साइन कंटिन्यू रहेंगे, तो उसमें अभी हम लेवल्स को लेकर बात करेंगे। पर फिलहाल एक करेक्शन और अभी एक रिकवरी, इस करेक्शन की रिकवरी यही है। इसे आप एक टोटल में रिकवरी मत समझना कि मार्केट में जो पीछे जो डाउनफॉल आया था उसमें ये रिकवरी आपको नज़र आ रही है। तो एक इस तरीके का एक ट्रेंड अभी हमें नज़र आ रहा है। और थोड़ा सा आगे चलते हैं, एक बार एक घंटे के टाइम फ्रेम पे देखते हैं कि वहाँ हमें कैसा व्यू नज़र आ रहा है। दोस्तों एक घंटे के टाइम फ्रेम पे अगर हम देखें तो मार्केट में एक डाउनफॉल के बाद एक जो करेक्शन का सिनेरियो है वो अभी तक बना हुआ है। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, ये देखिए करेक्शन आई मार्केट में रिकवरी, करेक्शन आई मार्केट में रिकवरी, फिर ये एक छोटी करेक्शन आ रही है। अभी देखिए नेक्स्ट टाइम अगर ये वाला लो ब्रेक होगा, यहाँ से हम देख रहे हैं इस तरीके से, अगर ये वाला लो अब ब्रेक होता है इस लाइन का 46,000 के नीचे अगर ब्रेक होता है तो नेक्स्ट सपोर्ट इसे यहाँ पर इस ट्रेंड लाइन पे मिलने के चांसेस बने रहेंगे। वो तब देखेंगे कि मार्केट को सपोर्ट मिलता है या नहीं मिलता किस तरीके से। पर ये एक मैं आपको वो चीज़ बता रहा हूँ जो जिस तरीके से हम चार्ट्स को स्टडी कर सकते हैं। ऊपर में भी अगर हम बात करें तो मार्केट में ये एक अपर बैंड है, ये इस तरीके से आ रहा है, यहाँ पर मार्केट नीचे जा रहा है, ये कुछ ट्रेंड लाइन है जिन्हें हम समझ सकते हैं। खैर फिलहाल एक करेक्शन है मार्केट में, यहाँ कहीं पर कुछ इन लेवल्स पे मार्केट को एक रेजिस्टेंस फेस करने के लिए मिलना चाहिए। वो इसलिए मिलना चाहिए क्योंकि अगर वो भी नहीं मिला तो मार्केट में थोड़ी स्ट्रेंथ बननी शुरू हो सकती है और ऊपर के लेवल मार्केट हमें चार्ट्स पे दिखा सकता है, ऐसे चांसेस बन सकते हैं। तो वो कौन-कौन से लेवल रहेंगे उन पर भी हम बात करेंगे। पर फिलहाल एक घंटे के टाइम फ्रेम पे अगर हम थोड़ा सा एक आउटलुक देखें इसका तो वो नीचे की तरफ ही अभी तक बना हुआ है। ये ज़रूर एक पोर्शन है जिसने थोड़ी सी रिकवरी दिखाई है, अदरवाइज मार्केट का पूरे टाइम पे एक सेलिंग का व्यू बना हुआ है जो अभी तक कंटिन्यू है। यहाँ से फिर मार्केट इस तरीके से नीचे आ रहा है, देखते हैं अभी आगे उन लेवल्स को क्या मार्केट ब्रेक करेगा जो शॉर्ट सेलिंग को थोड़ा सा रिस्क में ला सकते हैं। वो कौन-कौन से लेवल हैं अभी उन, उन पे हम बात करेंगे। यहाँ अगर हम बात करें तो मार्केट में एक सेलिंग, फिर बाइंग ऊपर के लेवल, फिर वहाँ से एक अच्छी सेलिंग हमें देखने को मिली, डाउन साइड, डाउन साइड और फिर ऊपर जाके मार्केट थोड़ा सा करेक्ट होता हुआ हमें नज़र आ रहा है 46,610। दोस्तों एक चीज़ और रह सकती है जो के ये हफ्ते, इस हफ्ते मार्केट में अभी आज का ट्रेडिंग सेशन है, कल का ट्रेडिंग सेशन है, इन दोनों ट्रेडिंग सेशन में कोई बहुत बड़ी डाउन साइड शायद हमें देखने को ना मिले और बहुत बड़ी अपसाइड भी हमें देखने को ना मिले, और दोनों दिन एक साइडवेज ट्रेंड को लेकर मार्केट एंड कर सकता है। इसमें एक ही चीज़ रहेगी कि मंथली क्लोजिंग है तो साइडवेज ट्रेंड अभी तक तो ऐसा ही चल रहा है, अदरवाइज मार्केट के जो लास्ट के आ, कुछ दिन होते हैं, चार पांच ट्रेडिंग सेशन, उसमें मार्केट एक ट्रेंड लेके कंटिन्यू करने लग जाता है अपने आप को, या तो ऊपर चल रहा होगा, ऊपर चलता रहेगा बहुत स्पीड से, तो अभी तक फ़िलहाल ऐसी कोई सिचुएशन बनी नहीं है, तो अगर बन जाती है तो ये दो दिन लगभग एक जैसे रह सकते हैं। खैर, तो थोड़ा सा और आगे चलते हैं। ये सिर्फ एक जो जिस तरीके का रहता है मार्केट में उसे लेकर बात कर रहा हूँ, इसमें Technical Analysis जैसा कुछ नहीं है। ये सिर्फ एक मतलब आ, आप जैसा ऑब्जर्व करते हैं ये वो चीज़ है कि जैसे मार्केट में कोई न्यूज़ आने वाली है तो उससे पहले मार्केट एक अपने आप को बहुत ही नैरो रेंज में ट्रेड करता रहता है। एक जैसे किसी न्यूज़ का वेट होता है उसे कि न्यूज़ आ जाए तो उसके बाद मार्केट रिएक्ट करना शुरू होता है। ठीक है, थोड़ा सा और आगे चलते हैं, एक बार डेली चार्ट्स पे वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू हमें नज़र आ रहा है। डेली चार्ट्स पे अगर हम देखें तो मार्केट में सेलिंग, फिर एक bull run, strong bull run, वहाँ से मार्केट में एक करेक्शन, और वो करेक्शन यहाँ पर इस टाइम पीरियड के बाद से अभी तक कंटिन्यू है। देखिए डेली चार्ट्स पे अगर हम देख रहे हैं तो एक डाउनवर्ड ट्रेंड हमें बहुत क्लियरली नज़र आ रहा है। डेली चार्ट पे ना तो कोई रिकवरी नज़र आ रही है, रिकवरी में सिर्फ एक ये वाला फेज़ था, और इस फेज़ में भी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसने यहाँ का हाई ब्रेक नहीं करा था, वो एक स्ट्रॉन्ग साइन था कि अब मार्केट इस प्राइस को वापस ब्रेक नहीं कर पाएगा। ये देखिए, मतलब ये वाली जो कैंडल क्रिएट हुई थी, ठीक है, ये इस चीज़ का साइन था कि मार्केट में जो करेक्शन है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो तब से अभी तक तो खैर मार्केट नीचे ही है। करंट प्राइस है forty six thousand six hundred twenty eight। वापस चलते हैं हम पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे और वहाँ हम उन लेवल्स को अब डिस्कस करते हैं जो हमारे लिए अब इम्पोर्टेंट रह सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर देखिए सबसे पहला इम्पोर्टेंट लेवल रह सकता है forty six thousand seven hundred thirty one, ठीक है। इस प्राइस को अभी मार्केट जैसे ऊपर जा रहा है यहाँ से और हंड्रेड पॉइंट्स ही है और तेज़ी दिखा देता है, तो वो ये मतलब होगा कि मार्केट का अब वापस नीचे में ये लोएस्ट पॉइंट ब्रेक करना, ये वाला ये ब्रेक करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा अगर 731 ब्रेक हो जाता है तो। तो आ, ये एक साइडवेज ट्रेंड को ले लेगा। और दूसरी चीज़ के ऊपर में अगर ये 47,000 ब्रेक कर देता है तो मार्केट में एक अच्छी तेज़ी आ सकती है। अब अगर 731 ब्रेक होता है तो मार्केट में एक साइडवेज ट्रेंड स्टार्ट हो जाएगा जो पूरे दिन एक कंसोलिडेशन में लगा सकता है कि ना ऊपर जाएगा ना नीचे जाएगा, मतलब ऊपर नीचे इस रेंज के बीच में बना रहेगा, यहाँ नहीं जा रहा, यहाँ नहीं जा रहा, और इस रेंज के बीच में नीचे आया, सपोर्ट मिल गया, ऊपर गया, सेलिंग आ गई, इस तरीके का एक ट्रेंड रह सकता है, ऐसी एक्सपेक्टेशन है। ठीक है, करंट प्राइस है forty six six thirty nine। Continuously एक स्ट्रेंथ हमें देखने को मिल रही है, देखते हैं कि कब तक कंटिन्यू रहती है।
तो forty seven sorry forty six thousand seven hundred thirty one देखिए, ये सिर्फ टच करना काफ़ी नहीं होगा, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, टच करना नहीं, कम से कम 10-12 मिनट के आसपास का मार्केट को उसके ऊपर एक सस्टेनेबिलिटी चाहिए होगी। वो अगर हो जाती है तो मार्केट में एक साइडवेज ट्रेंड स्टार्ट हो जाएगा। अदर अदरवाइज मार्केट एक डाउन साइड को आज भी कंटिन्यू रख सकता है अगर ये प्राइस ब्रेक नहीं होता तो। नीचे में इसके ब्रेक होने के आज भी चांसेस बने रहेंगे। ठीक है दोस्तों, ये देखिए मैं आपको दोनों फोर्टी सेवन थाउजेंड, ये तो प्राइस है ही हमारा, नीचे में forty six two sixty eight कल का इसका लो था, ये वाली रेंज है, इसका ब्रेक होना ज़रूरी रहेगा। और देखिए शॉर्ट सेलिंग इसके बाद रिकमेंडेड नहीं है, कहीं आप ये सोचेंगे ये वाला लो ब्रेक हो गया शॉर्ट सेल कर दीजिए, शॉर्ट सेल ऑलरेडी चल रहा है। फोर्टी सेवन थाउजेंड कल मैंने बताया था कि फोर्टी सेवन थाउजेंड के स्टॉप लॉस को लेके आप शॉर्ट सेल कर सकते हैं, तब एट हंड्रेड या सेवन फिफ्टी के आसपास का शायद कुछ लेवल था, तो वहाँ से मार्केट नीचे ही रहा है, अभी तक भी नीचे ही है। तो जिन्होंने एग्जिट कर लिया होगा उनके लिए ठीक है, जिन्होंने नहीं करा होगा वो अभी भी इसी स्टॉप लॉस को लेके कंटिन्यू रह सकते हैं। तो एक इस तरीके का सिनेरियो बन रहा है। ऊपर में अगर हम और ऊपर में बात करें तो प्राइस काफ़ी ऊपर है, फोर्टी नाइन थाउजेंड से थोड़ा सा नीचे है, उसकी बात करने की ज़रूरत भी नहीं है। एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता हूँ, थोड़ा सा एक बार डेली चार्ट पे चलते हैं। देखिए यहाँ पर ये एक रेंज पकड़ सकता है आने वाले कुछ दिनों के लिए, ठीक है, कंसोलिडेशन के लिए। अदरवाइज सबसे पहले तो इसका फोर्टी सेवन थाउजेंड ब्रेक करना ही एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये वो ब्रेक करेगा या नहीं करेगा। और फोर्टी सेवन थाउजेंड ब्रेक नहीं होता तो इसमें यहीं से आप एक अच्छी करेक्शन मार्च के स्टार्टिंग से ही शायद हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो अभी आज का दिन है, कल का दिन है, monthly closing, weekly closing, silver में कॉन्ट्रैक्ट की एक्सपायरी और गोल्ड में तो अब खैर भी टाइम है। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। और इनके साथ साथ U S D I N R, अगर उसमें भी अगर मंथली क्लोजिंग नीचे होती है तो गोल्ड में रिकवरी के कोई चांस नज़र नहीं आ रहे और आगे तक भी। ठीक है दोस्तों, तो ये था मेरा Gold MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहे मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।